हलो दोस्तों वेलकम टू माई यूटीब चैनल मैं हूँ प्रदीब देबनात और आज मैं दिखाने वाला हूँ गुटेनबर्ग के उपर एक रीच टेक्स्ट ब्लॉक कैसे हम लोग क्रियाट कर सकते हैं ठीक है मैं पिछले ट्यूटोरियल में दिखा चुका हूँ अल्रेडी के एक स्टाटिक ब्लॉक कैसे हम लोग गुटेनबर्ग में क्रियाट कर सकते हैं ठीक है अगर वह आप लोग नहीं देखे हैं तो मैं रेकॉमेंट करूंगा कि वह आप देख ले उसके बाद यह बाला देखेंगे तो ज्यादा आसा नहीं राएगा समझने में ठीक है तो य यह में एक स्टाटिक ब्लॉक क्रियेट किया ठीक है जहां पर एडिटर में ऐसे दिखा रहा है और यहां पर आगर जाएंगे तो यहां पर देखेंगे अलो वर्ड फ्रॉम फ्रॉंट एंड ठीक है तो यह हम लोग बनाये थे तो अभी इसके बाद हम लोग एक रीच टेक् दिया हुआ है ठीक है तो यहाँ पर मैं एक और नया डिरेक्टरी क्रिएट कर लेता हूँ ठीक है तो उसका नाम में देता हूँ rich text block और इसके अंदर मैं create करता हूँ index.js तो यहाँ पर मैं यह पिछला tutorial का जो code था वो code में copy कर लिया तो इससे क्या होगा इससे basic block का structure हम लोगों को मिल गया ठीक है और यहां पर मैं नाम चेंज कर लेता हूँ और यहां पर icon के लिए मैं लेता हूँ यहां पर यह वाला icon मुझे लेना है ठीक है तो उसको मैं ले लिया और यहां पर अभी हम लोग क्या करने वाले है अभी हम लोग Rich Text Block ready करने वाले तो इसलिए Rich Text को हम लोगों को Import कर लेना होगा ठीक है Rich Text को हम लोगों को लेना होगा डवली पीटियर्स पे ठीक है तो rich text element को हम लोग ले लिया और अभी यहां पे और एक file add करना होगा यह editor.css ठीक है तो यह अभी खाली ही रखते हैं अभी मैं इसको save करता हूँ ठीक है अभी एक पर जाके मैं देखता हूँ अभी हम लोगों का सही से हुआ है के नहीं ठीक है तो यहां पे मैं आके refresh किया पेज़ को तो यहां पे comment section में आए अच्छा इसको हम लोगों को add करना होगा यहां पे इंपोर्ट ब्लोग रिच्टेक्स ब्लोग अभी रिफ्रेश किया अभी यहां पे आते हैं माई रिच्टेक्स ब्लोग ठीक है यह आ चुका है ठीक है तो अभी फिलाल यहां पे कुछ नहीं होगा यह basic है तो इसको मैं remove कर दिया remove करने के बाद कि यहां पर आता हूं अभी यहां पर हम लोगों को dynamic content देना होगा तो dynamic content के लिए यहां पर क्या होता है यहां पर हम लोगों को attributes यूज करना पड़ता है ठीक है तो यह attributes हम लोगों को सेट करना रहाएगा dynamic content लेने के लिए यहां पर currently अभी क्या हो रहा था अभी यहां पर हम लोग इसको edit नहीं कर सकते यह static block है ठीक है लेकिन जब हम लोग rich text block create करेंगे तब हम लोगों को dynamic करना होगा ठीक है नॉर्मली block create करने का process यह होगा कि editor में हम लोग block add कर पाएंगे तो अपना customized content दे पाएंगे edit कर पाएंगे है नो तो वह करने के लिए हम लोगों को attributes देना होगा ठीक है तो यह attributes पर पहले हम लोग कुछ भी नाम दे सकते हैं यहां पर content दे सकते हैं यह message दे सकते हैं ठीक है यह फिर text दे सकते हैं जो भी नाम देना चाहिए वही नाम दे सकते हैं तो मैं यहां पर देता हूं content ठीक है और यहां पर Source Set करना होगा ठीक है Source पे यहाँ पे मैं देता हूँ HTML और यहाँ पे देना होगा Selector सिलेक्टर के अंदर हम लोग Playing करेंगे कि जहाँ पे यह डिस्ब्ले होने वाला है ठीक है यह जो Content Display होने वाला है तो यहाँ पे मैं देता हूँ Text Content एंट और text content के पहले यहां पर देखिए मैं डॉट यह तो यह होutत टो यह class को point करेगा ठीक है text content class को पॉइंट करेगा तो मुई हो चuka है तो यहां पर यह basic setup हुआ अभी इसके बाद हम लोगों को यह edit वाला वंउनगर करना है तो तो यहाँ पे हम लोगों को देना होगा attributes और यहाँ पे set attributes ठीक है यह मैं दे दिया उसके बाद return में हम लोगों को use करना होगा rich text ठीक है और यहाँ पे मैं देता हूँ टैग नेम टैग नेम पी यहाँ पे class name class name यहाँ पे देते है class name यह जो है ठीक है और उसके बाद यहाँ पे देते है on change और यहाँ पे value ठीक है तो value यहाँ पे हम लोगों का जाएगा content on change अभी में यहाँ पे set करने वाला हूँ ठीक है तो यहाँ पे पहले में लेता हूँ constant constant content attributes असके बाद function on change content नाम लिए यहाँ पे आएगा new content set attributes set attributes के अंदर यहाँ पे मैं देंगा content को new content से set करते हैं ठीक है तो on change पे यहाँ पे मेरा होगा on change content function ठीक है तो यह हम लोगों का edit function हो चुका है ठीक है यहाँ पे complete हुआ अभी हम लोगों को save के अंदर काम करना होगा ठीक है तो save function के अंदर यहाँ पे में ले लेता हूं कि एक्रिव्यूट्स क्लास नेम ठीक है यह ले लिए और यहाँ पे रिटन होगा हम लोगों का रिच टेक्स्ट और यहाँ पे टैग नेम में देता हूं पी वैल्यू यहाँ पे जाएगा content तो content लेने के लिए यहाँ पे हम लोगों को देना होगा और यहाँ पे लेना पड़ेगा हम लोगों को यहाँ पे जो सिलेक्टर हम लोग दिये थे वह सिलेक्टर में जो हम लोग लेना पड़ेगा ठीक है तो यहाँ पे लिए टेक्स्ट पांटेंट ले लिए ठीक है तो अभी मैं इसको एक बार शेफ कर लेता हूं सेफ करने के बाद अभी जाके में एक बार टेक्ट करता हूं ठीक है तो यहाँ पे में आया refresh किया तो यहां पर मैं माई रिच टेक्स्ट यहां पर हलो वर्ल्ड तो यहां पर मैं इसको बोल्ड इटा लिक कर सकता हूं अभी अपडेट करके देखते हैं अपडेट हो चुका है व्यू पोस्ट यहां पर व्यू पोस्ट पर आये तो यहां पर डिस्पले नहीं किया अच्छ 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 तो इसको मैं रिमूफ कर देता हूं इसको मैं रिमूफ किया यहां पर मैं एड करता हूं फिर से हेलो वर्ल्ड इसको इटलिक किये और पूरा चीज को मैं राइक थ्रू कर दिया अपडेट करते हैं अच सिर्ष औल भी पोस्ट तो यहां पर अभी आया है ठीक है तो यहां पर यह error क्या हुआ था यहां vrai हम लोगों को डोट संट आधर कंटंट यहां पर देना ओगा जब हम लोग डिस्प्लेइफ करने वाले हैं ठीक है तो यहां पर आप सैकनी हम लोगा एक यह rich text क्रिये हो चुका है ठीक है एक rich text block create ओचुका है तो मैं यहां पर फिर से एक बार go through कर देता हूं यहां पर मैं क्या क्या यहां यहां पर हम लोगों को rich text element लेने के लिए पहले हम लोगों को rich text लेना पड़ेगा एडाःएद टीठस से थीके तो यह robot को एले प्रेद करना पड़ेगा यह हम लोगetas कर लिया यहाँ पर और उसके बात जब di forma platform हम लोग को देना पड़ेगा एडिटर से तब हम लोग को यह attributes यूज करना होगा ठीक है तो attributes के अंदर हम लोग mention किये एक content ठीक है यह content हम लोग mention किये तो content का source होगा HTML और selector होगा जो हम लोग output में देने वाले हैं ठीक है उसका class name यहां पर जाएगा ठीक है तो वह मैं यहां पर दे दिया class specify करके ठीक है तो यह हम लोग का attributes सेट हो चुका है content का अभी edit function में हम लोग क्या किये class name attributes और set attributes यह सब हम लोग arguments लिए ठीक है उसके बाद हम लोग content में attributes set किये उसके बाद unchanged content on change content में क्या किया on change content function के अंदर हम लोग arguments लिए और वो argument को हम लोग set attribute में attribute हम लोग का content हम लोग लिए हैं उसको हम लोग set कर दिये new content से और यह on change हम लोग call कर रहे हैं जब यह element on change होगा ठीक है उस time पर हम लोग यह function को call कर रहे हैं तो इस सबसे यहां पर call हो रहा है और यह rich text का हम हम लोग tag क्या रखेंगे पी रखेंगे यहां पर अगर मैं जाओंगा कि एडिटर में आया अधिटर में आके यहां पर देखें मैं इसको एक बड़ इंस्पेक्ट पर रहा हूं ठीक है इंस्पेक्ट पे देखिए यहां पे हम लोगों का P element है ठीक है तो यह P element के अंदर हम लोग Rich text का जो भी data आएगा वो हम लोग ले रहा है ठीक है और यहां पे इसका value specify किये और यहां पे भी save function में अभी similarly हम लोग attributes लिए और class name नी है यहां पर हम लोग सेट अडियूट करने का ज़रूबरत नहीं है सेट अट्रिवूट हम लोगों का जब एडिटर में हम लोग एडिट कर रहें उसी टाइमपे लएगा तो इसलिए हम लोग यहां पर set attributes नहीं लिया, यहां पर content हम लोग attributes set किये, उसके बाद हम लोग return के अंदर rich text content कर रहे हैं, और यहां पर भी हम लोग tag name नहीं है, p, और यहां पर हम लोग class name set किये, जो हम लोग का यह selected था, ठीक है, वो देना पड़ेगा, और यहां पर हम लोगों को value set करना पड़ा यह attributes ठीक है, तो यहां पर इसी हिसाब से आया है, ठीक है अभी यहां पर देखिए, viewpost पर भी में जाके वहां पर भी चेक कर लेता हूँ, यह tag name p, ठीक है, यहां पर अगर मैं इसको check करता हूँ, तो यहां पर देखिए, यह भी p में है, अगर मैं इसको पी नहीं करके, मैं मैं इसको डिव्क दे रहा हूं और यहां पर भी मानी है कि मैं इसको डिव्क दे रहा हूं तो अभी मैं एक बार देखता हूं एडिट पर गया तो यहां पर कि अपडेट हुआ है तो इसलिए यहां पर प्रॉब्लम दिखा रहा है कि मैं इसको रिमूफ कर दिया रिमूफ करने के बाद मैं फिर से नया एड़ करूंगा ठीक है तो यहां पर हिसा है कि अध्र सयलो वर्ल्ड में लिया ठीक है और यहां पर हम लोगों का जो फंक्शनारेटी से वह तो होगा तो यहां पर देखिए अभी यहाँ पर क्या है अभी यह डीफ के अंदर है ठीक है और अगर मैं इसको इंस्पेक्ट करता हूँ तो next line देखिए break करके आया है ठीक है तो मैं इसको update किया update करने के बाद view post पर भी मैं जा रहा हूँ पर यहाँ पर इंस्पेक्ट करेंगे तो यहाँ पर भी देखिए डिफ के अंदर अभी दिखाड़ा है ठीक है तो इसी हिसाब से हम लोग यहाँ पर टेग नेम सेट किये ठीक है तो उसी हिसाब से हम लोगों को देना परेगा तो यहाँ पर मैं फिर से इसको पी कर दिया तो यह था हम लोगों का रिच टेक्स्ट ब्लॉक क्रियेट करने का ट्युटोरियल यह मेरा इस सिरीस का सेकेंड वीडियो था आगे और भी वीडियो आने वाला है ठीक है अगर आप यह कुटेनबर्ग डेवलाप्मेंट प्रोसेस को देखना चाहते हैं सिखना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए कॉमेंट करके बताइए और मेरे चैनल को सबस्क्राइब कर दीजिए तो आपके साथ फिर से नेक्स्ट ट्यूटोरियल में बात होगा तो तब तक के लिए गुड़ बाई थैंक यू